हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करती हूँ बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है प्रियंका और आप सबका बहुत बहुत स्वागत है Magnet Brains Hindi Medium पर। Magnet Brains Hindi Medium पर आपको मिलते हैं सिक्स से ट्वेल्थ क्लास तक के सभी विषयों के हाई क्वालिटी कंटेंट। इसके साथ ही Magnet Brains Hindi Medium आपको प्रोवाइड कराता है ना सिर्फ सी बी एस ई बोर्ड बल्कि अदर स्टेट्स बोर्ड जैसे कि M P board, U P board, Delhi board, Bihar board, Rajasthan board जैसे बोर्ड्स के भी फुल्ली ऑर्गेनाइज कोर्सेज। और ये सभी कोर्सेज आपको मिलते हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब कि आपको इसके लिए किसी भी तरह की कोई भी पेमेंट करने की जरूरत नहीं होती है। अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए इसी जानकारी के साथ शुरू करते हैं आज की क्लास। और आज हम क्या करने वाले हैं, तो हमारी एक मिनी सीरीज चल रही है जिसमें हम बात कर रहे हैं किसकी, एक सीरीज और मतलब मिनी जानकारी के अंदर हम तत्वों को जान रहे हैं, ठीक है। और तत्वों को जो जान रहे हैं उसमें आज का हमारा तत्व तत्व होने वाला है hafnium. कौन सा तत्व होने वाला है? hafnium तत्व होने वाला है, उसकी हम बात करने वाले हैं। तो चलो बिना किसी देरी के फटाफट से वीडियो को स्टार्ट कर देते हैं। लेकिन उससे पहले आपको करना है एक छोटा सा काम कि जल्दी से वीडियो को लाइक कर देना है और अपने सभी दोस्तों को और आपको लगता है कि जिसके लिए भी इंपॉर्टेंट हो सकता है उनके साथ शेयर कर देना है। मैं चलती हूँ टॉपिक की तरफ। तो सबसे पहले देखो हम अपनी periodic table आवर्त सारणी देखेंगे। हमारी आवर्त सारणी जो कि ऐसे दिखाई देती है, इसमें hafnium का स्थान कुछ इस जगह पे आता है, ठीक है। और यहाँ जो आपको दिखाई दे रहे हैं ये सारे तत्वों को हम काफी अच्छे से पढ़ चुके हैं, देख चुके हैं, ठीक है। अगर वो वीडियोस आपने अभी तक नहीं देखी है तो प्लेलिस्ट से आप देख सकते हैं। चलो भाई, hafnium की प्लेस तो हमने देख लिया है, अब hafnium के बारे में थोड़ी बहुत जानकारी भी ले लेते हैं। तो देखो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं किसकी, hafnium के संकेत की। तो ये होता है hafnium का संकेत जिसे कैपिटल एच और स्मॉल एफ से दर्शाया जाता है। नाम की बात करें तो ये hafnium है। इसके अगर हम परमाणु क्रमांक की बात करें तो ये इसका परमाणु क्रमांक होता है बहत्तर। कितना परमाणु क्रमांक होता है? बहत्तर। और अगर हम इसके परमाणु भार की बात करें तो इसका परमाणु भार होता है एक सौ अठहत्तर पॉइंट चार नौ, मतलब एक सौ अठहत्तर दशमलव चार नौ, ठीक है। तो ये हो गया इसका परमाणु भार, ये हो गया इसका परमाणु क्रमांक, संकेत आपको दिखाई दे रहा है और यहाँ पर इसका नाम भी है। देखो भाई, कुछ एलिमेंट जो होते हैं, कुछ तत्व जो होते हैं, उनको तो हम उनके संकेत से बहुत अच्छे से पहचान जाते हैं, लेकिन ऐसे भी कुछ तत्व होते हैं जिनके हमने क्या हमने संकेत तो देखे लेकिन हम उनके नाम ही नहीं जानते। जैसे कि hafnium की बात करें तो हमने बहुत कम कम सुना होता है, है ना। तो hafnium H F देखो तो समझ जाओ क्या है, hafnium की बात हो रही है, ठीक है। चलो भाई आगे और जाने hafnium के बारे में। तो देखो hafnium जो है वो एक चमकदार चांदी लचीली धातु है जो संक्षारण प्रतिरोधी है। अब अगर हम hafnium की बात करें तो ये चमकदार धातु है, चांदी की जैसी है, ठीक है, सिल्वर टाइप की है और एक लचीली धातु है, मतलब कि थोड़ी सी कैसी है, नरम भी हो सकती है, है ना। और ये कैसी है, ये संक्षारण प्रतिरोधी है, मतलब इसके अंदर ऐसे गुण हैं जो क्या संक्षारण प्रतिरोधी कहलाते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको पिक्चर दिखाई दे रही है, ये किसकी है, ये hafnium की है, चमकदार सी दिखाई दे रही है आपको, है ना। लचीली धातु भी है, जैसे कि इस पे ये आपको दिखाई दे रहे हैं कुछ, जिससे हमें पता चलता है कि कैसी लचीली टाइप की है, ठीक है। अब देखो आगे, रासायनिक रूप से ये जर्कोनियम के समान है और कई जर्कोनियम खनिजों में पाई जाती है। अब अगर हम इस hafnium की बात करें तो hafnium से पहले हमने पढ़ा था जर्कोनियम, ठीक है। तो क्योंकि ये आसपास ही ये तत्व रखे हुए हैं तो इसके जो कुछ गुण हैं, कुछ रूप हैं, वो किसकी तरह हैं, वो जर्कोनियम के जैसे ही इसके कुछ रासायनिक रूप आपको देखने को मिल जाएंगे। और कई जर्कोनियम जो है ये कई जर्कोनियम खनिजों में भी hafnium पाया जाता है, ठीक है। इसके बाद बात करें तो इसका नाम कहाँ से पड़ा, तो देखो भाई इस hafnium का नाम जो है थोड़ा सा अलग लगता है ना कि अरे डिफरेंट सा नाम है। तो हुआ क्या था कि इसका नाम जो था वो हाफनिया के नाम पर रखा गया है, जो कोपेनहेगन का लैटिन नाम है, जहां इसकी खोज की गई थी। अब इसकी खोज जो है वो हुई थी कोपेनहेगन में, ठीक है, ये एक जगह का नाम है और इस जगह को लैटिन शब्द में कहा जाता, लैटिन भाषा में कहा जाता है हाफनिया। का, क्या कहा जाता है, हाफनिया, और उसी हाफनिया शब्द से इसका नाम hafnium पड़ा, ठीक है। यहां तक क्लियर है? चलो भाई आगे और देखें तो अब हम बात कर लेते हैं किसकी, अब हम बात करते हैं इसके क्वथनांक की। तो इसका क्वथनांक जो होता है वो होता है चार हजार छह सौ तीन डिग्री सेल्सियस, ये इसका क्वथनांक होता है। और वहीं इसके गलनांक की अगर हम बात करें तो ये होता है दो हजार दो सौ तैंतीस डिग्री सेल्सियस, ठीक है। तो ये क्वथनांक, ये गलनांक मिल जाता है। इसके बाद बात करते हैं कि ये शुद्ध धातु रूप में विषैला नहीं माना जाता है, लेकिन hafnium यौगिकों को ऐसे संभाला जाना चाहिए जैसे कि वह विषैले हों, क्योंकि इनके आयनिक रूप आमतौर पर विषाक्त होते हैं। अब देखो जो हमारा हाफनिया है, ठीक है, hafnium है, ये धातु रूप में तो कैसा, शुद्ध धातु रूप में अगर मिलेगा तो ये विषैला नहीं माना जाता है, लेकिन उसके बाद भी जो hafnium यौगिक हैं उनको बहुत ही संभाल कर यूज किया जाता है, संभाल कर प्रयोग किया जाता है। क्यों? क्योंकि अगर ये आयनिक रूप में प्राप्त होते हैं तो ये कैसे हो सकते हैं, ये विषाक्त हो सकते हैं, ठीक है, इसलिए इनका प्रयोग काफी संभल कर किया जाता है।
hafnium का उपयोग लोहा, टाइटेनियम, नायोबियम, टैंटलम और अन्य धातुओं के साथ मिश्र धातु में किया जाता है। अब hafnium का उपयोग होता कहाँ कहाँ है, जैसे कि हम बात करते हैं कि हर तत्व का उपयोग कहाँ किया जाता है, तो अगर हम hafnium के उपयोग की बात करें तो लोहे में इसका प्रयोग किया जाता है, टाइटेनियम हो गई, नायोबियम हो गई, टैंटलम हो गई, इस तरह के जो अन्य धातु हैं इन धातुओं में मिश्र धातु के रूप में इसका प्रयोग किया जाता है। ठीक है, तो कैसी लगी आपको hafnium के बारे में ये जानकारी? देखिए बेसिक सी चीजें जो थी, जो कि हम हर तत्वों के बारे में जान रहे हैं, उस पर बात कर रहे हैं। उम्मीद है कि आपको hafnium के बारे में काफी कुछ पता, मतलब बहुत तो हम नहीं बोलेंगे हम बहुत डीप में गए, लेकिन बहुत कुछ आपको पता चल गया होगा। और ये जानकारी आपको कैसी लगी नीचे दिए हुए कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। अब हम करेंगे Next video में अपने नेक्स्ट तत्व की बात। तो आगे आने वाले सभी वीडियोस के लिए और इसी तरह के और अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए जुड़े रहिए मैग्नेट ब्रेन्स के यूट्यूब चैनल, वेबसाइट और एप्लीकेशन के साथ। मैग्नेट ब्रेन्स इंडिया का number one hundred percent free online education platform. अगर आप हमसे ई नोट्स और ई बुक्स भी लेना चाहते हैं तो उसकी लिंक आपको नीचे दिए हुए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। इसी के साथ हमारे पास है आपके लिए कई सारे टॉप कोर्सेज जो कि यहाँ स्क्रीन पर आपको बड़े बड़े अक्षरों में दिखाई दे रहे हैं और ये सभी टॉप कोर्सेज आपको मिलते हैं हाई क्वालिटी एजुकेशन के साथ, इंग्लिश और हिंदी दोनों ही मीडियम में। साथ ही इन कोर्सेज के लिए आपको किसी तरह का कोई पेमेंट नहीं करना पड़ता, कोई सब्सक्रिप्शन नहीं लेना पड़ता, क्योंकि ये सभी कोर्सेज आपको उपलब्ध कराए जाते हैं hundred percent free of cost. अगर आप हमसे अदर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर भी जुड़ना चाहते हैं तो आप हमें फॉलो कर सकते हैं फेसबुक पर, इंस्टाग्राम पर, ट्विटर पर और टेलीग्राम पर भी। तो अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, दोस्तों को शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।